आपने टाइटैनिक मूवी तो देखी ही होगी। टाइटैनिक जहाज़ को लेकर कहा जाता था कि ये कभी नहीं डूबेगा, लेकिन 15 अप्रैल 1912 को ये जहाज़ एक बर्फ़ के टुकड़े से टकराकर डूब गया। लगभग 2600 फीट नीचे अटलांटिक महासागर में इस मलबे की खोज उन्नीस में की गई। जब उन्नीस में टाइटैनिक मूवी रिलीज़ हुई तो इस मलबे को देखने की ख्वाहिश काफ़ी लोगों की बन गई। टाइटैनिक जहाज़ के मलबे को देखने के लिए पाँच अरबपतियों को ले जाने वाली टाइटन पनडुब्बी दुर्घटना का शिकार हाल ही में हो गई। अरबपति यात्रियों की मौत हो गई। यूएस कोस्ट गार्ड ने बताया है कि गुरुवार 22 जून को उसका मलबा टाइटैनिक जहाज़ के पास मिला, जिसके बाद पनडुब्बी की ऑनर कंपनी ओशन गेट ने हादसे की पुष्टि की। टाइटन पनडुब्बी के लापता होने की सूचना मिलते ही अमेरिका, ब्रिटेन और कनाडा समेत कई देशों की खोजकर्ताओं की टीम सर्च ऑपरेशन में जुट गई थी। सर्च ऑपरेशन को छियानवे घंटे बीत चुके थे। वहीं पनडुब्बी में चार दिन के लायक ही ऑक्सीजन थी, जो कि खत्म हो चुकी थी। यूएस कोस्ट गार्ड ने बयान जारी किया कि मध्य अटलांटिक महासागर में जहां 1912 में टाइटैनिक जहाज़ डूबा था, उसी के पास उसे पनडुब्बी का मलबा मिला। हालाँकि यह स्पष्ट नहीं है कि यह मलबा उसी पनडुब्बी का था जो 18 जून 2023 को लापता हुई। पनडुब्बी के दुर्घटनाग्रस्त होने की वजहों के जानने की कोशिश की जा रही है। एक रिपोर्ट ने बताया है कि लापता पनडुब्बी में 10 साल पुराना गेमिंग कंट्रोल का इस्तेमाल किया गया था, जिसका काम करना बंद कर दिया गया होगा। वहीं कुछ विशेषज्ञों का मानना है कि पनडुब्बी जब गहराई में जा रही थी तो उसमें कुछ तकनीकी खराबी हो गई होगी और ये भी हो सकता है कि टाइटन जहाज़ के मलबे से टकराकर ये फंस गई होगी। टाइटन जहाज़ का डूबना भी एक रहस्य था। वहीं टाइटन पनडुब्बी भी डूब गई, यह भी एक रहस्य का कारण बन गई।